अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमने स्टडी करना है important nematode parasites of humans के अंदर Necator Americanus और Trichinella spiralis को। तो सबसे पहले Necator Americanus को स्टडी करते हैं, जिसको हम new world hookworm भी बोलते हैं। अब new world hookworm मतलब कि ये अमेरिकन स्टेट्स में ज़्यादा कॉमन है। तो इसका लाइफ साइकिल स्टार्ट करते हैं, जहाँ पे एग्स इन फीसेस के अंदर प्रेजेंट है। ये एम्ब्रियोनेटेड एग्स है, मतलब एम्ब्रियो की डेवलपमेंट इन एग्स के अंदर जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। आगे ये जो एग्स हैं ये हेच करेंगे मॉइस्ट और वार्म सरफेस के ऊपर, ठीक है। मॉइस्ट और वार्म सरफेस या सॉइल के ऊपर ये जो है एग्स हेच करेंगे और फर्स्ट स्टेज लार्वा, जिसको हम बोलते हैं रेब्डिटी फॉर्म लार्वा जो है वो बनेगा। अब ये जो रेब्डिटी फॉर्म लार्वा जो है ये रोड लाइक होता है और ये इन्फेक्टिव स्टेज नहीं है, मतलब ये रोड लाइक है और इन्फेक्टिव नहीं है। और दूसरा ये जो ये फर्स्ट स्टेज हमारे पास लार्वा है, इसकी मोल्टिंग होगी। नेक्स्ट सेकंड स्टेज लार्वा बनेगा, जिसको हम नाम देंगे फाइलरी फॉर्म लार्वा। अब ये जो फाइलरी फॉर्म लार्वा ये थ्रेड लाइक होता है और थ्रेड लाइक होने के साथ साथ ये सेकंड स्टेज लार्वा है और यही इन्फेक्टिव स्टेज है हमारे पास। अब ये जो फाइलरी फॉर्म लार्वा, अब ये भी ऑफ कोर्स सॉइल के ऊपर पड़ा हुआ है। कोई भी ह्यूमन जो है वो अगर नंगे पाँव जो है किसी भी सरफेस के ऊपर सॉइल के ऊपर वॉक करेगा तो उसकी जो टोस के दरमियान जो स्पेसिस है वहाँ पे ये जो है पेनिट्रेट करेगा और पेनिट्रेट करने के बाद स्किन में ये सर्कुलेटरी सिस्टम में जाएगा लंग्स तक, लंग्स में करेगा ये further moulting. Two moultings already egg के अंदर ही हो चुकी थी, टू मोल्टिंग्स जो है ये लार्वा करेगा लंग्स के अंदर। टू मोल्टिंग्स के बाद ये ट्रेकिया में ट्रांसफर होगा, ट्रेकिया से फेरिंग्स में आएगा और फेरिंग्स से स्वेल अप होके हमारे पास आ जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में अपने टीथ्स के थ्रू जो है ये स्मॉल इंटेस्टाइन पे जो है वो उसके साथ अटैच होगा और ब्लड और टिश्यू फ्लूइड्स पे फीड करना स्टार्ट कर देगा। अब क्योंकि ऑलरेडी इसके अंदर फोर मोल्टिंग्स हो चुकी हैं तो इंटेस्टाइन में अब ये मेच्योर स्टेज है। इंटेस्टाइन के अंदर ही जो है ये फीमेल जो है अपने एग्स को ले करेगी, एम्ब्रियोनेटेड एग्स को, और ये एग्स जो है इस तरह एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के अंदर रिलीज हो जाएंगे और लाइफ साइकिल जो है ऐसे कंटिन्यू रहेगा। नेक्स्ट हम स्टडी करते हैं Trichinella spiralis को। अब Trichinella या हेयर वर्म्स जो हैं, अब ये हमारे पास ओमनीवर्स के अंदर ज़्यादा कॉमन है, जिसको हम दूसरे लफ्ज़ों में pork worm का भी नाम देते हैं, क्योंकि ये पोर्क से हमारे पास आता है, ह्यूमंस के अंदर ये पोर्क से ट्रांसफ़र होता है। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल अब पोर्क का मीट है, मीट को हम ह्यूमन ने जो है वो लिया है, इम्प्रॉपरली कुकड मीट है, मतलब इसको जो है वो प्रॉपरली कुक नहीं किया, इतना ज़्यादा कुक नहीं किया कि जो लार्वा स्टेज है इस पोर्क के अंदर से डिस्ट्रॉय हो सके। तो उस पोर्क को कंज्यूम कर लिया। अब पोर्क को कंज्यूम करने के बाद क्या होगा, लार्वा जो है वो स्मॉल इंटेस्टाइन ऑफ ह्यूमंस के अंदर रिलीज होगा। इस तरह आगे उसकी फर्दर फोर मोल्टिंग्स होंगी और मोल्टिंग्स होने के बाद जो है अडल्ट स्मॉल इंटेस्टाइन में आगे जो फीमेल है वो लार्वा डिपॉजिट करेगी और यही लार्वा जो है वो सर्कुलेटरी सिस्टम में होता हुआ किसी भी मसल में जाएगा और मसल में जाके वहाँ पे एनसिस्ट हो जाएगा।
ठीक है। तो ये जो स्टेज है ये पोर्क के अंदर भी सेम है। अगर पोर्क ने किसी और चीज़ का मीट कंज्यूम कर लिया या फॉर एग्जांपल ह्यूमन मीट, ऐसे ऐसा हो नहीं सकता कि ह्यूमन मीट जो है वो कोई कंज्यूम करे, और लेकिन लेट्स सपोज के वहाँ पे पोर्क में भी यही लाइफ साइकिल फिर जो है कंटिन्यू होगा। तो आगे जो है किसी भी मसल में जाके सर्कुलेशन के थ्रू ये लार्वा जो है वो एनसिस्टेड हो जाएगा। इस तरह जो है ह्यूमंस में हमें मसल पेन जो है वो इसका सिम्टम मिलेगा और ये काफ़ी ईयर्स तक जो है वो मसल के अंदर इंसिस्टेड रह सकता है। और इसी कंडीशन की वजह से जो डिजीज़ ये काज करता है उसको हम नाम देते हैं ट्राइकेनोसिस। या दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि ह्यूमन ने पोर्क जो है वो कंज्यूम कराया किया है, ह्यूमन के अंदर जो है वो अडल्ट्स यानी कि मोल्टिंग्स हो चुके हैं, तो अडल्ट जो है वो ह्यूमन इंटेस्टाइन के अंदर बन चुके हैं। आगे जो अडल्ट है ये लावा, ऑफकोर्स जो अडल्ट हैं वो मेटिंग करके आगे लावा की फॉर्मेशन करेंगे, तो लावा जो है वो म्यूकोसा के अंदर प्रेजेंट है। यही आगे जो है वो स्ट्राइएटेड मसल्स में, स्ट्राइटेड हम दूसरे स्केलेटल मसल्स को ही बोलते हैं। तो वैसे हम बोलते हैं स्ट्राइटेड मसल्स ऐसे मसल्स जिनमें स्ट्राइएशंस यानी इस तरह की हमें लाइंस नज़र आती हैं जब हम उसके स्ट्रक्चर्स को ओपन करके देखते हैं। तो स्केलेटल मसल का ही स्ट्रक्चर इस तरह का होता है, ठीक है। तो स्ट्राइटेड मसल्स इसलिए मैं कह रही हूँ कि स्ट्राइटेड मसल्स हम स्केलेटल मसल्स को ही बोलते हैं। तो स्केलेटल मसल्स में जाके इसने इंसिस्ट हो जाना, इस तरह जो है वो काफ़ी टाइम के लिए इसमें इंसिस्टेड फॉर्म में रह सकता है। और यही जो इंसिस्टेड फॉर्म है यही इसकी इन्फेक्टिव स्टेज है। और पोर्क के अंदर भी ये इंसिस्टेड फॉर्म में ही होता है, जब हम पोर्क को प्रॉपरली कुक नहीं करते तो वहाँ से जो है ये ह्यूमंस के अंदर ट्रांसफ़र हो जाता है। तो स्टूडेंट्स ये था आज का लेक्चर। अगर आपके इसमें से कोई क्वेश्चन है या कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।